Bollywood की एक एक्ट्रेस अमेरिका गई फिल्म की शूटिंग के लिए और फिर वहीं के एक स्टूडेंट से उन्होंने शादी कर ली। जी हाँ, ये दिलचस्प कहानी है rajshree की, जो कि 60 के दशक की मशहूर एक्ट्रेस रही। उनको आपने ब्रह्मचारी फिल्म में देखा, जानवर फिल्म में देखा और अराउंड द वर्ल्ड नाम की फिल्म उन्होंने राज कपूर के साथ की थी और उनकी ये तीनों फिल्में जो है हिट रही थी और 60 के दशक की कह सकते हैं कि वो एक उम्दा एक्ट्रेस मानी जाती थी। लेकिन rajshree का दिल जो है अमेरिका के एक स्टूडेंट पर आ गया और उन्होंने अपने अच्छे भले करियर को छोड़कर जो है उनसे शादी कर ली और Bollywood में जो काम करना, एक्टिंग की दुनिया को छोड़ दिया और जाकर अमेरिका बस गई। तो ये कहानी हम आपको उनकी पूरी बताएंगे डिटेल में। आपको ये बताएं कि rajshree जो है वी शांताराम जो कि मशहूर फिल्म में कर रहे हैं, उनकी बेटी रही है। उनकी दूसरी पत्नी जयश्री से जो है वो, वो पैदा हुई थी और rajshree जो है कह सकते हैं अभी 78 साल की हो चुकी हैं और 1944 में उनका जन्म हुआ था। rajshree जी ने जो है पहले तो कई फिल्मों में बाल कलाकार के तौर पर काम किए और फिर उसके बाद 1964 में उनके पिता वी शांताराम ने उनको जो है गीत गाया पत्थरों ने फिल्म से जो है Bollywood में लॉन्च किया। इस फिल्म में जो है rajshree जो है जितेंद्र के अपोजिट थी और ये फिल्म जो है काफी चर्चा में रही। इस फिल्म में उनकी एक्टिंग को काफी सराहा गया। इसके बाद बहुत सी फिल्में उन्होंने की। उन्होंने शम्मी कपूर के साथ फिल्में की, उन्होंने शशि कपूर के साथ फिल्में की, उन्होंने राज कपूर के साथ फिल्में की। ब्रह्मचारी फिल्म के लिए rajshree को सबसे ज्यादा याद किया जाता है क्योंकि वो उनकी फिल्म बहुत ज्यादा हिट रही थी। इसके अलावा जानवर फिल्म में भी जो है लाल छड़ी मैदान खड़ी गाने में लोग जो है उनको याद करते हैं। इस फिल्म में भी वो शम्मी कपूर के साथ थी और ये फिल्म भी हिट रही थी। इसके अलावा उनकी कई और फिल्में जो रही वो उतनी नहीं चली, लेकिन इन चार पांच फिल्मों की वजह से जो है rajshree को लोग आज भी याद करते हैं। rajshree ने राज कपूर के साथ एक फिल्म की थी अराउंड द वर्ल्ड और इस फिल्म में जो है कहानी ये थी कि राज कपूर और rajshree जो है शिप के जरिए दुनिया भर की सैर, सैर कर रहे हैं, जिसमें उन दोनों के बीच काफ़ी नोक-झोंक दिखाया गया। फिल्म का गाना भी बहुत पॉपुलर हुआ था और इसी फिल्म की शूटिंग जब अमेरिका में चल रही थी तो rajshree को जो है वहाँ के एक स्टूडेंट ग्रेग चैपमैन से प्यार हो गया। शूटिंग के दौरान उस स्टूडेंट ने उनको अप्रोच किया और फिर उसके बाद दोनों के बीच जो है बातचीत शुरू होने लगी। फिर 3 साल बाद उन्होंने ग्रेग चैपमैन से हिंदू रीति रिवाज से शादी कर ली। rajshree जो है लॉस एंजलिस में रहती हैं, उनकी एक बेटी है और वहां जाकर जो है उन्होंने अपना जो एक कपड़ों का बिजनेस शुरू किया और वो बिजनेस जो है उनका बहुत अच्छा चल रहा है। फिल्मों में उनकी रुचि थी, इसके लिए जो है उन्होंने हॉलीवुड की 2-3 फिल्मों में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम भी किया। हालांकि उनको हॉलीवुड की फिल्मों में एक्टिंग का मौका नहीं मिला। rajshree जो है Social Media से भी काफ़ी दूर रहती हैं और बहुत ज़्यादा उनका भारत आना जाना नहीं होता, लेकिन आज भी लोग 60 के दशक की उस खूबसूरत एक्ट्रेस को जो है याद करते हैं।